Hello friends, welcome back to my channel. I hope आपने लास्ट के जो वीडियोस देखे होंगे आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि Terraform है क्या। इस वीडियो में जो है मैं आपको Terraform इंस्टॉलेशन के बारे में बताऊंगा। तो आपको करना क्या है, गूगल में जाओ और यहाँ पर आप टाइप करो Terraform डाउनलोड। पहला ही लिंक आएगा इंस्टॉल Terraform का, इस पर क्लिक करो। अब क्योंकि मैं विंडोज़ बेस मशीन यूज़ कर रहा हूँ तो इसके लिए जो है मैं यहाँ पर जाऊँगा और ए एम डी सिक्सटी फोर का बाइनरी डाउनलोड करूँगा। यहाँ पर डाउनलोड होने के बाद मैं अपनी डाउनलोड लोकेशन में जाता हूँ और ये मेरा जिप फाइल में आ, मेरा डाउनलोड हो गया है। इसको बाद, इसके बाद मैं क्या करूँगा, इसको एक्सट्रैक्ट करूँगा क्योंकि ये जिप, जिप फॉर्मेट में है। तो ये मेरा एक्सट्रैक्ट हो गया है। मैं वापस से डाउनलोड पेज में जाता हूँ तो ये मेरा एक फोल्डर बन के इसको एक्सट्रैक्ट कर दिया इसने। तो इसके अंदर आप देखेंगे तो Terraform डॉट ई एक्स ई करके एक एप्लीकेशन डाउनलोड हुई है, ठीक है, एग्जीक्यूटेबल एप्लीकेशन है। अब मैं क्या करूँगा, इसके लिए मैं इस फाइल को कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पर जाके फाइल एक्सप्लोरर में जाता हूँ और यहाँ पर मैं सी ड्राइव में जाता हूँ और उसके बाद यहाँ पर एक फोल्डर बना देता हूँ Terraform के नाम से और इसके अंदर मैं उस फाइल को पेस्ट कर देता हूँ। तो मैंने वो जो एप्लीकेशन है वो सी ड्राइव में एक फोल्डर बना के यहाँ पर पेस्ट कर दिया, उसको लोकेशन मैंने चेंज कर दिया उसका, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है कि मैं इन्वायरमेंट वेरिएबल में डिफाइन करूंगा इसके पाथ को। इन्वायरमेंट वेरिएबल का डिफाइन का मतलब क्या है कि फॉर एग्जांपल अब आपको Terraform अगर यूज करना है और मैं कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करता हूँ और मैं यहाँ पर Terraform हाइफन वर्जन टाइप करता हूँ तो ये बोलता है कि Terraform, ये देखो Terraform is not recognised as an internal और एक्सटर्नल कमांड, ठीक है। उसके लिए फिर मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं सी डी बैकस्लैश जाऊंगा और सी डी में Terraform लोकेशन के अंदर जाऊंगा एंड then उसके बाद यहाँ पर भी मैं Terraform हाइफन वर्जन टाइप करता हूँ तो मुझे जो है उसका वर्जन दिखाएगा। ये देखो, क्योंकि मैं उस पर्टिकुलर पाथ के अंदर गया हूँ, राइट। लेकिन अगर आप चाहते हो कि Terraform की फाइल आपके किसी भी पाथ से जाके आप उसको एग्जीक्यूट कर सको तो उसके लिए आपको एनवायरनमेंट सिस्टम में एनवायरनमेंट वेरिएबल्स में आपको डिफाइन करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको करना क्या है, स्टार्ट में जाओ, कंट्रोल पैनल में जाओ, यहाँ पर आपका सिस्टम आता है, देन उसके बाद आपका एडवांस सिस्टम सेटिंग आता है, देन यहाँ पर आपका एनवायरनमेंट वेरिएबल्स आता है, ठीक है। यहाँ पर आपका सिस्टम वेरिएबल्स आता है, राइट। आपको यूजर वेरिएबल नहीं देखना, आपको सिस्टम वेरिएबल देखना है। यहाँ पर आप नीचे आओगे तो पाथ करके आता है, राइट। अब इस पाथ पे जाने के लिए हम क्या करेंगे, पहले जो मेरा लोकेशन था सी Terraform जहां पर मैंने पेस्ट किया, इसको मैं कॉपी करूंगा पाथ को, और मैं इस पाथ को जो एनवायरनमेंट वेरिएबल में जाके पाथ पे डबल क्लिक करूंगा और यहाँ पर एक नया वेरिएबल या वैल्यू सेट कर दूंगा। सेट करने के बाद मैं इसको ओके कर देता हूँ, इसको भी ओके कर देता हूँ और इसको भी ओके कर देता हूँ। अब मैं इसको बंद कर देता हूँ, ठीक है। इसको भी बंद कर दो, ये भी बंद कर दो, इसको भी बंद कर देता हूँ, ये सारी विंडोज़ बंद कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद अब मैं अगर वापस से सीएमडी खोलता हूँ और अभी आप देख रहे होंगे कि मेरा जो लोकेशन है बाय डिफॉल्ट वो ये मेरे यूज़र का लोकेशन है। अगर मैं यहाँ पर Terraform हाइफन वर्जन टाइप करता हूँ तो देखो मुझे भी वर्जन दिखा रहा है। अगर मैं इसके रूट ड्राइव में भी जाता हूँ, सी में भी, और यहाँ पर भी मैं Terraform हाइफन वर्जन टाइप करता हूँ तो भी जो है मुझे वर्जन दिखा रहा है। तो इन्वायरमेंट वेरिएबल सेट करने का, सिस्टम वेरिएबल सेट करने का ये बेनिफिट है आपका। तो ये आपका डाउनलोड और इंस्टॉलेशन तो हो गया है। तो एक मेथड तो ये है कि आप कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करो और उसके अंदर जाके आप, जैसे मैंने अभी प्रोसेस बताया कि एग्जीक्यूटेबल फाइल को एक लोकेशन में डालो और उसके बाद इन्वायरमेंट वेरिएबल्स में जाके सिस्टम वेरिएबल्स के अंदर पाथ के अंदर इसका लोकेशन दे दो, तो आप यहाँ से Terraform की कमांड्स यूज कर सकते हो, ठीक है। दूसरा ऑप्शन क्या है जो कि मेरे हिसाब से बेस्ट अप्रोच है कि विजुअल स्टूडियो कोड को डाउनलोड करो। तो उसके लिए भी आपको करना क्या है, गूगल में जाओ और इसमें टाइप करो विजुअल स्टूडियो कोड डाउनलोड। यहाँ पर आपका ऑप्शन आएगा और इसमें आपके अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से अलग-अलग वर्जन है, ठीक है। तो इसमें आपको दिख रहा होगा जैसे विंडोज है तो यूजर इंस्टॉलर, उसके बाद सिस्टम इंस्टॉलर, फिर CLI। तो यहाँ पर आपको सिस्टम इंस्टॉलर जो जिप है ये वाला x64, ये आपको डाउनलोड करना है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है इसलिए मैं डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मेरे डाउनलोड सेक्शन में V S code setup x sixty four one dot ninety three dot one version मैंने डाउनलोड किया हुआ है। इसके बाद आपको इंस्टॉल इसको कर देना है। इंस्टॉलेशन बहुत ही सिंपल है, ठीक है। मैंने जो है ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, तो मैं अपने स्टार्ट में जाके विजुअल स्टूडियो कोड को ओपन करता हूँ। अब ये मेरा फ्रेश विजुअल स्टूडियो कोड मैंने इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट स्टेप क्या है कि आपको यहाँ पर ये आपको दिख रहा है आइकन एक्सटेंशंस का, इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ सर्च में आपको Terraform सर्च मारना है। Terraform के आपके बहुत सारे जो है एक्सटेंशंस दिखेंगे, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आपको जो सेकंड ऑप्शन है हैशीकॉर्प Terraform, ये इस पे आपको क्लिक करना है और इसके बाद आप इसको इंस्टॉल कर दो। तो ये भी इंस्टॉलिंग हो रहा है। जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा तो यहाँ पर आपको देखो अनइंस्टॉल, डिसेबल ये बटन आ रहा है। इसका मतलब ये है कि आपका इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। उसके बाद आपको दूसरा जो एक्सटेंशन इंस्टॉल करना है वो एज्योर Terraform का। अब एज्योर Terraform का एक्सटेंशन इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इस वीडियो, ये जो सीरीज है Terraform की, इसमें मैं आपको एज्योर के ऊपर रिसोर्स डिप्लॉय करके वो दिखाने वाला हूँ। यानी कि एज्योर में एज ए क्लाउड प्रोवाइडर मैंने क्लाउड सर्विस मैंने चूज किया हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको भी इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। तो ये अभी इंस्टॉल हो रहा है। ओके, तो ये भी दोस्तों जो है मेरा इंस्टॉल हो चुका है क्योंकि यहाँ पर डिसेबल का बटन आ रहा है, ठीक है। अब ये हमारा इंस्टॉलेशन पार्ट हो गया। अब Terraform को यूज करने के लिए विजुअल स्टूडियो के थ्रू अगर आपको यूज करना है तो उसके बाद हम क्या करेंगे, फाइल में जाएंगे और यहाँ पर ओपन फोल्डर पे जाएंगे। ओपन फोल्डर में जाके मैं दिस पीसी में जाऊंगा, अपने लोकल सी ड्राइव में जाऊंगा और जो मैंने एक फोल्डर बना रखा था Terraform का, उस फोल्डर को मैं क्लिक करके सेलेक्ट फोल्डर पे क्लिक करूंगा।
तो मेरा ये फोल्डर Terraform का सिलेक्ट हो गया। इसको यहाँ पर आपके पास ऐसा आएगा, do you trust the author of files in this folder, तो इसको सेलेक्ट करके आप yes I trust the author पे क्लिक कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा Terraform डॉट ई एक्स ई यहाँ पर मुझे दिख रहा है। तो इस वीडियो में ये यहीं तक था जहाँ पर मैंने आपको पूरा इंस्टॉलेशन बताया कि Terraform को कैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है। Terraform को हम जो है दो तरीके से यूज कर सकते हैं, एक तो आप कमांड प्रॉम्प्ट के थ्रू यूज कर सकते हो, दूसरा विजुअल स्टूडियो कोड के थ्रू। हम लोग यहाँ पर विजुअल स्टूडियो के थ्रू भी यूज करेंगे और कमांड प्रॉम्प्ट के थ्रू भी, ठीक है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। And thanks for watching this video.